बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय तीन, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। भाग 10 के अंतर्गत आज हम चर्चा करेंगे दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधियों में से एक और विधि जिसका नाम है विलोपन विधि। देखिए बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया, विलोपन विधि क्या है? द्विचर रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की एक बीजगणितीय विधि है। एक और विधि हमने पहले पढ़ी थी बीजगणितीय विधि, क्या नाम था उसका? प्रतिस्थापन विधि। यहाँ हम किसकी चर्चा करेंगे? विलोपन विधि की। इस विधि के अंतर्गत हम क्या करते हैं बच्चों, उसको समझिए। इस प्रकार से हमारे पास एक द्विचर रैखिक समीकरण युग्म होता है, जिसमें पहला समीकरण a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो जैसा और दूसरा समीकरण a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो जैसा। विलोपन विधि में करते क्या हैं, ये जो समीकरण युग्म हमें दिया गया है इसमें किसी एक चर के गुणांक हम क्या करते हैं, बराबर कर लेते हैं। पहले से ही बराबर है तब तो हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर बराबर नहीं है तो हम बराबर कर लेते हैं। फिर बराबर करने के पश्चात हम क्या करते हैं, समीकरणों को जोड़ एवं घटाकर एक चर को विलोपित कर लेते हैं। आइए उदाहरण के माध्यम से मैं आपको बताता हूं कि किस प्रकार से विलोपित किया जाता है, किस प्रकार से किसी चर के गुणांक बराबर किए जाते हैं। देखिए हमारी पाठ्य पुस्तक का उदाहरण संख्या 11 क्या है, दो व्यक्तियों की आय का अनुपात नौ अनुपात सात है और उनके खर्चों का अनुपात चार अनुपात तीन है। यदि प्रत्येक व्यक्ति प्रति महीने में दो हजार रुपये बचा लेता है तो उसकी मासिक आय ज्ञात कीजिए। अब इस प्रश्न को हल करने के लिए पहले हम बनाएंगे द्विचर रैखिक समीकरण युग्म, फिर मैं आपके सामने हल करूंगा उसको विलोपन विधि से। आप देखिएगा, ध्यान से देखिएगा और समझना कि विलोपन विधि में हम कैसे चरों के गुणांक बराबर करते हैं, कैसे किसी चर को विलोपित करते हैं। आइए बच्चों हल करते हैं और हल में हम सर्वप्रथम मान लेंगे मान लेंगे इन दोनों व्यक्तियों की मासिक आय। तो लिखेंगे माना कि माना कि दोनों व्यक्तियों की व्यक्तियों की मासिक आय मासिक आय नौ एक्स व सात एक्स है तथा उनके खर्चे भी मान लेंगे बच्चों, उनके खर्चे क्रमशः क्रमशः कितने हैं? चार वाई व तीन वाई है। ये x और y कहाँ से आए? ये x और y कहाँ से आए, इसको समझिए बच्चों। जब भी किसी राशि को आनुपातिक रूप में दिखाया जाता है तो उभयनिष्ठ गुणनखंड से काट पीट कर हल करके लिखते हैं। जैसे कि अगर राम राम और श्याम या ए और बी, ए और बी की आय है नौ हजार और सात हजार, तो जब हम अनुपात लिखेंगे ना बच्चों तो हल करके हल करके लिखेंगे। अब यहाँ हमें पता नहीं है कि वास्तव में इन दोनों के मध्य जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है वो एक हज़ार ही है क्या, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उस उभयनिष्ठ गुणनखंड को x मान लेंगे। ऐसे ही यहाँ उभयनिष्ठ गुणनखंड y मान लेंगे। तो आय तो कैसे मानेंगे, अनुपात दिया गया है इसलिए नौ एक्स और सात एक्स, और खर्चे कैसे मानेंगे, चार वाई और तीन वाई। अब बचत क्या होती है, आय में से किसको घटा लें, खर्चों को घटा लें तो बचत आ जाती है। तो यहाँ हम लिखेंगे अब प्रश्नानुसार, अब प्रश्नानुसार देखिए प्रश्नानुसार नौ एक्स में से खर्चा घटा लेंगे इसका चार वाई, तो बचत आ जाएगी कितनी है, दो हजार, समीकरण संख्या एक। फिर सात एक्स में से खर्चा तीन वाई घटा लेंगे तो भी बचत आ जाएगी कितनी है, दो हजार। बचत कितनी है बच्चों, दो हजार। ठीक है, इनकम माइनस क्या एक्सपेंडिचर, तो क्या जाती है, सेविंग आ जाती है बच्चों। नौ एक्स माइनस चार वाई बराबर दो हजार, दोनों की बचत जो है दो हजार ही है। इस प्रकार से हमें द्विचर रैखिक समीकरण युग्म मिल जाते हैं। यहाँ तक का काम हमने पहले भी किया है, कई बार किया है। अब हम हल करेंगे इस द्विचर रैखिक समीकरण युग्म को विलोपन विधि की सहायता से। मैंने बताया क्या है विलोपन विधि, गुणांक बराबर कीजिए किसी एक चर के, फिर जोड़ या घटाकर क्या कर लेते हैं, विलोपित कर लेते हैं। कब जोड़ते हैं, जब चिन्ह क्या हो, विपरीत हो, और चिन्ह समान होने पर क्या करते हैं हम, घटाते हैं बच्चों। देखिए चाहे तो आप x के गुणांक को बराबर कर लें, चाहे तो y के गुणांक को बराबर कर लें। मैं y के गुणांक बराबर करके दिखाता हूं। यहां पर देखिए, अगर आप समीकरण समीकरण संख्या एक को तीन से गुणा कर दें और दो को चार से गुणा कर दें तो क्या होगा। देखिए समीकरण समीकरण एक गुणा तीन से अगर मैं समीकरण एक को तीन से गुणा करता हूं तो ये हो जाएगा सत्ताईस एक्स माइनस बारह वाई बराबर छः हजार। सत्ताईस एक्स माइनस बारह वाई बराबर छः हजार। ये हमारे पास आ गई समीकरण संख्या तीन। कैसे प्राप्त की हमने, समीकरण एक को तीन से गुणा करके। फिर समीकरण दो को मैं किससे गुणा कर रहा हूं, चार से। समीकरण दो को चार से गुणा कर रहा हूं। समीकरण दो गुणा चार से। तो दो को जब आप चार से गुणा करते हैं तो देखिए चार सत्ते कितना होता है, अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस एक्स माइनस जब हम तीन को तीन को चार से गुणा करेंगे तो बारह वाई और दो दो हज़ार को चार से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ हज़ार आ जाएगा कि नहीं। अब देखिए दोनों समीकरणों में y के गुणांक बराबर हो गए, तो मैंने गुणांक बराबर करने के लिए एक्चुअल में क्या किया, दूसरे समीकरण में जो y का गुणांक था उससे तो समीकरण एक को गुणा कर दिया और पहले समीकरण में जो y का गुणांक था उससे मैंने समीकरण दो को गुणा कर दिया। देखो इस तीन से इधर से गुणा कर दिया, इस चार से इधर गुणा किया, नए समीकरण आ गए जिनमें क्या है, y के गुणांक बराबर हैं। अगर आपको x के गुणांक बराबर करने होते बच्चों तो समीकरण एक को हम किससे गुणा कर लेते हैं, सात से, और समीकरण दो को किससे गुणा कर लेते हैं, नौ से। तो x का गुणांक कितना बन जाता, बराबर तिरसठ बन जाता। दोनों समीकरणों में तिरसठ बन जाता, समीकरण तीन और चार में तिरसठ बन जाता। फिलहाल हमारे पास क्या बना है, माइनस बारह। देखिए दोनों में क्या है, चिन्ह समान है, गुणांकों के माइनस के बारह ही है, इसलिए हम क्या करेंगे, समीकरण तीन और समीकरण चार को घटा लेंगे। तो लिखते हैं समीकरण, समीकरण तीन, समीकरण तीन माइनस समीकरण चार से। किसी भी समीकरण में से किसी को घटा सकते हो बच्चों, तीन में से चार को घटा लो या चार में से तीन को घटा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इस बात का पड़ता है कि गुणांक बराबर होने चाहिए। गुणांक बराबर नहीं है तो जोड़ने घटाने से कुछ नहीं मिलने वाला। गुणांक बराबर कीजिए फिर जोड़िए या घटाइए। जोड़िए कब, जब चिन्ह विपरीत हो, घटाइए कब, जब चिन्ह समान हो। यहाँ चिन्ह समान है इसलिए मैं घटा रहा हूँ। तो देखिए सत्ताईस एक्स माइनस बारह वाई बराबर है छः हजार। इसके नीचे लिख लेंगे जिस समीकरण को घटाना है वो है अट्ठाईस एक्स माइनस बारह वाई बराबर आठ हजार। तो देखिए माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस। सत्ताईस एक्स और माइनस अट्ठाईस एक्स कितना हो जाएगा, माइनस एक्स, प्लस का सत्ताईस एक्स और माइनस का अट्ठाईस एक्स कितना हो गया, माइनस का एक्स। ये तो दोनों विपरीत चिन्ह के कट गए, बराबर गुणांक हैं। छः हज़ार में से आठ हज़ार गए तो बच गया माइनस का दो हज़ार। यहाँ से x बराबर आ जाएगा दो हज़ार। X का मान आ गया है दो हज़ार। जैसे ही एक चर का मान आए आप इस चर के मान को किसी भी समीकरण में रखकर दूसरे चर का मान प्राप्त कर लीजिए। तो लिखिए x का मान समीकरण दो में रख दें या एक में रख दें या किसी तीन या चार में किसी में भी रख दें, x का मान समीकरण दो में रखने पर, अब समीकरण दो क्या है, समीकरण दो देखिए बच्चों, समीकरण दो है सात एक्स माइनस तीन वाई बराबर दो हज़ार। सात एक्स माइनस तीन वाई बराबर दो हज़ार। सात एक्स, एक्स का मतलब कितना है? दो हज़ार। ये हो गया चौदह हज़ार, चौदह हज़ार माइनस तीन वाई बराबर दो हज़ार। ठीक है, तो यहाँ से तीन वाई बराबर आ जाएगा बारह हज़ार और वाई बराबर कितना आ जाएगा बच्चों? चार हज़ार। वाई का मान आ जाएगा चार हज़ार। हमें क्या ज्ञात करना था? हमें ज्ञात करना था उनकी मासिक आय। मासिक आय कितनी है? नौ एक्स और सात एक्स, नौ एक्स और सात एक्स। अतः हम लिखेंगे, अतः दोनों व्यक्तियों की व्यक्तियों की आय कितनी हो जाएगी? नौ एक्स अर्थात अठारह हजार, अठारह हजार तथा सात एक्स, सात एक्स यानी कि चौदह हजार। तो उनकी आय है अठारह हजार रुपये और चौदह हजार रुपये। उम्मीद करता हूँ विलोपन विधि आपको अच्छी लगी होगी और आसानी से आपने समझ भी ली होगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो समीकरण युग्म दिया गया है उसमें किसी एक चर के गुणांक को बराबर करना है। कैसे करते हैं मैंने आपको बता दिया है। जोड़ घटाकर एक को विलोपित कर दें, दूसरे का मान आ जाएगा, जिसको विलोपित कर देंगे उसका मान हम कैसे करेंगे, जो चर का मान आपके पास आया है उसका मान समीकरण में रख देंगे और दूसरे चर का मान भी हमारे पास आ जाएगा। ठीक है ना। अब देखते हैं एक दो और उदाहरण जिसके माध्यम से हमें ये विधि और ज़्यादा क्लियर समझ में आए और अच्छे से समझ में आ जाए कि विलोपन विधि में वास्तव में करते क्या हैं। देखिए अगला उदाहरण संख्या 12, विलोपन विधि का प्रयोग करके निम्न रैखिक समीकरण युग्म के सभी संभव हल ज्ञात कीजिए। सभी संभव हल ज्ञात करने हैं और जो हमें दिया गया है समीकरण युग्म वो क्या है, वो है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर आठ। ये तो है पहली समीकरण। अगली समीकरण है चार एक्स प्लस छः वाई बराबर सात, ये समीकरण संख्या दो। अगर आप यहाँ देखें तो बच्चों मेरे को बताइए A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two, ये हो जाएगा दो बटे चार अर्थात एक बटे दो, ये हो जाएगा तीन बटे छः, ये भी एक बटे दो, ये हो जाएगा माइनस आठ बटे माइनस सात अर्थात आठ बटे सात। तो क्या यहाँ आपको देखने को मिल गया A one upon A two equal B one upon B two not equal C one upon C two. कौन सी स्थिति? स्थिति संख्या दो। कैसा ग्राफ बनेगा? समांतर रेखाएं। कितने हल होंगे? कोई हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा, क्योंकि समीकरण युग्म कैसा है? असंगत है। लेकिन फिर भी एक बार के लिए हम विलोपन विधि का प्रयोग करके इसमें देखते हैं, देखें कि क्या आता है। अगर हम ऐसे चेक नहीं करें गुणांकों की तुलना करके, ए वन अनुपात ए टू, बी वन अनुपात बी टू और सी वन अनुपात सी टू करके चेक न करें और हम इसको विलोपन विधि से ही हल करें तो हमारे साथ क्या घटना घटने वाली है उसको देखते हैं।
विलोपन विधि का पहला काम क्या है? जिस भी चर को विलोपित करना है उसके गुणांक बराबर करो। यहाँ x का गुणांक दो है, यहाँ x का गुणांक चार है, तो बराबर करने के लिए क्या मैं समीकरण एक को दो से गुणा कर दूं? तो मैं लिख रहा हूं समीकरण एक गुणा दो से, एक गुणा दो करोगे तो आ जाएगा चार एक्स प्लस छः वाई बराबर कितना बच्चों, सोलह। ये हो जाएगी समीकरण संख्या तीन। अब इन दोनों समीकरणों से देखते हैं बच्चों, यहाँ गुणांक बराबर है इसलिए हम क्या कर सकते हैं, विलोपन विधि का प्रयोग कर लेंगे। अब तो देखिए समीकरण समीकरण दो माइनस समीकरण तीन से, तीन से समीकरण दो में से तीन घटा लें, दो में से तीन घटा लें, क्यों घटा लें, क्योंकि क्या है, गुणांक बराबर हैं, समान चिन्ह के हैं। तो चार एक्स प्लस छः वाई बराबर सात में से घटा लो चार एक्स प्लस छः वाई बराबर सोलह को, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस माइनस, प्लस का चार एक्स माइनस का चार एक्स कट गया, प्लस का छः वाई माइनस का छः वाई ये भी कट गया, जीरो बच गया इधर तो, और बराबर में क्या आ गया, माइनस का नौ। तो क्या कभी जीरो माइनस नौ के बराबर आता है? तो ऐसा कथन हमेशा क्या होगा, असत्य होगा, जिसमें जीरो किसके बराबर आ जाए, माइनस नौ के। और जब ये हमेशा असत्य है, इसका मतलब x तथा y के किसी भी मान के लिए ये सत्य नहीं है, तो x तथा y का कोई मान इसमें उपस्थित ही नहीं है। तो हम लिख देंगे जो कि जो कि सदैव सदैव असत्य है, असत्य है, अतः दी गई दी गई समीकरण युग्म समीकरण युग्म का युग्म का कोई हल विद्यमान विद्यमान नहीं है। समीकरण युग्म का कोई हल विद्यमान नहीं है बच्चों। अब देखते हैं अगला उदाहरण, उदाहरण संख्या तेरह। दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग कितना है, छियासठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए और ऐसी संख्याएं कितनी हैं ये भी बताइए। तो बच्चों जब भी दो अंकों की संख्या की बात की जाएगी हम मानेंगे इकाई अंक और दहाई अंक, क्योंकि दो अंकों की संख्या में दो तरीके के अंक होते हैं, एक इकाई अंक होता है और एक दहाई अंक होता है। तो लिखेंगे माना कि माना कि अभिष्ट अभिष्ट संख्या अभिष्ट संख्या का इकाई अंक इकाई अंक वो कितना है, वो है x, तथा दहाई अंक, दहाई अंक क्या है, वो है y। अब देखिए अगर इकाई अंक x है और दहाई अंक y है तो कोई भी संख्या कैसे लिखी जाती है, इकाई गुणा एक प्लस दहाई गुणा दस प्लस सैकड़ा गुणा सौ, ऐसे लिखी जाती है विस्तारित रूप में। तो यहाँ पर, यहाँ पर अगर इकाई अंक x है, दहाई अंक y है, तो, तो हम लिखेंगे अतः अभिष्ट संख्या, अतः अभिष्ट संख्या, संख्या क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी दस गुणा y प्लस x, इकाई अंक गुणा एक प्लस दस गुणा दाई अंक, ऐसे ही। जैसे कि छियालीस, छियालीस कैसे आया बच्चों, चार गुणा दाई अंक प्लस छः गुणा इकाई अंक, चालीस प्लस छः छियालीस, इस तरीके से, ठीक है। तो इकाई अंक और दाई अंक हो तो संख्या इस तरीके से बनती है, इकाई अंक प्लस दस गुणा दाई अंक करने से। अच्छा, और मैं लिख सकता हूँ, और मैं लिख सकता हूँ संख्या के, संख्या के अंकों को, अंकों को उलटने, उलटने पर बनी, बनी संख्या। अगर मैं अंकों को उलट दूं, छियालीस के अंकों को उलट दूं तो चौंसठ बनेगा ना। वैसे ही अगर मैं दस एक्स, दस वाई प्लस एक्स के अंकों को उलट दूं तो संख्या क्या बनेगी, दस एक्स प्लस वाई बन जाएगी, दस एक्स प्लस वाई बन जाएगी। फिर देखिए हम लिखेंगे अब, अब प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार हमें बोला गया है कि इस संख्या दस वाई प्लस एक्स और इसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छियासठ है। अर्थात देखिए दस वाई और एक वाई कितना हो गया, ग्यारह वाई, एक्स और दस एक्स हो गया ग्यारह एक्स बराबर है छियासठ, ग्यारह कॉमन ले लीजिए तो बन जाएगा एक्स प्लस वाई बराबर छः। समीकरण संख्या एक। ग्यारह कॉमन ले लेंगे, उभयनिष्ठ ले लेंगे तो ये ग्यारह कॉमन आके उधर भाग लगेंगे, भाग लगेगा तो छियासठ में ग्यारह का भाग लगाएंगे कितना जाएगा छः, ठीक है। तथा आपको दिया गया है अंकों का अंतर, क्योंकि संख्या के, संख्या के अंकों का, अंकों का अंतर क्या है, दो के बराबर है। अतः अतः x माइनस वाई बराबर दो या बच्चों y माइनस एक्स बराबर दो, या तो x माइनस वाई दो के बराबर है या y माइनस एक्स दो के बराबर है, क्योंकि हमें नहीं पता कि इन दोनों अंकों में से बड़ा कौन सा है। हमें तो ये पता है कि एक अंक x है और दूसरा अंक y है, तो अंतर तो x माइनस वाई भी हो सकता है और y माइनस एक्स भी हो सकता है। अब देखिए स्थिति एक, स्थिति एक, यदि x माइनस वाई बराबर दो हो तब, अगर इसको हम माने तब समीकरण एक समीकरण दो विलोपन विधि से हल करेंगे तो गुणांक बराबर होने चाहिए, गुणांक बराबर हैं। X के गुणांक देखूं तो समान चिन्ह के हैं तो जोड़ सक, घटा सकता हूं, y के चिन्ह y के चिन्ह विपरीत हैं इसलिए जोड़ भी सकता हूं। तो यहाँ तो हमारे काम की सारी चीज़ें पहले से ही मौजूद है, किसी से गुणा करके गुणांक बराबर करने की भी जरूरत नहीं है। तो मैं लिख देता हूँ समीकरण एक प्लस दो से, समीकरण एक प्लस समीकरण दो से जब आप दोनों समीकरणों को जोड़ेंगे ना बच्चों, तो देखिए प्लस का x और प्लस का x कितना हो जाएगा दो एक्स, और माइनस का y, माइनस का y और प्लस का y कैंसिल, छः और दो कितना आठ, तो दो एक्स आठ के बराबर x बराबर क्या चार, तथा y बराबर कितना आ जाएगा, y बराबर आ जाएगा बच्चों दो, y बराबर आ जाएगा दो, क्योंकि यहाँ x के स्थान पे चार रखेंगे तो चार प्लस y बराबर छः, y बराबर आ जाएगा दो। अतः अतः अभिष्ट संख्या, अभिष्ट संख्या क्या हो जाएगी, संख्या क्या होगी बच्चों, इकाई अंक प्लस दस गुणा दाई अंक, दस गुणा दो बीस, बीस और चार कितना हो जाएगा चौबीस। अभिष्ट संख्या क्या हो जाएगी चौबीस, इकाई अंक चार है दाई अंक दो है तो चौबीस ही बनेगी। फिर देखिए स्थिति दो, स्थिति दो, यदि y माइनस एक्स बराबर क्या रहे दो रहे तब, अगर y माइनस एक्स को दूसरा समीकरण मानो तब क्या होगा, अगर हम इसको समीकरण बोलें दूसरा तो क्या होगा। पहले तो हमने x माइनस वाई को दूसरा समीकरण बोला था, अगर मैं y माइनस एक्स को दूसरा समीकरण बोलूं तब देखिए समीकरण एक प्लस समीकरण दो से, अब इस स्थिति में दोनों समीकरणों को जोड़िए, दो y बराबर आ जाएगा आठ और y बराबर आ जाएगा चार, तथा अब की बार x बराबर आ जाएगा दो। अतः अभिष्ट अभिष्ट संख्या हो जाएगी इकाई अंक और दाई अंक, इकाई और ये दाई बयालीस, तो वो संख्या चौबीस भी हो सकती है और बयालीस भी हो सकती है प्यारे बच्चों। अतः दी दी गई दी गई शर्तों के अनुसार, शर्तों के अनुसार अभीष्ट संख्या चौबीस है या फिर बयालीस है। तथा तथा इस प्रकार की, इस प्रकार की कितनी संख्याएं हैं कि दो संख्याएं हैं। हमसे पूछा था कि इस प्रकार की कितनी संख्याएं हैं, तो हम बोल देंगे कि दो संख्याएं हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न में आपको कोई दिक्कत नहीं रही होगी बच्चों अब, और विलोपन विधि में भी कोई दिक्कत नहीं रही होगी। ऐसी मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप क्या करेंगे, विलोपन विधि की एक बार फिर से प्रैक्टिस करेंगे, इन्हीं उदाहरणों को एक बार खुद से हल करने का प्रयास करेंगे। प्रश्नावली 3.4 में दिए गए प्रश्न भी आप खुद से हल करने का प्रयास करेंगे बच्चों। खुश रहिए, अभ्यास करते रहिए। धन्यवाद।